हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A34 Android mobile phone में आप जो है अपने डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना रिकवर कैसे कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या video को आप ना दो तरीकों से रिकवर कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही रिकवर कर पाएंगे, ठीक है। और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आज के इस video में बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए video को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल फ़ोन की गैलरी में आप देखिए मेरे पास एक ये फोटो है। सबसे ऊपर वाला ये वाला फोटो ध्यान से देख लीजिए। इस फोटो को पहले मैं यहाँ से जो है इसे डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इसे रिकवर करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ से इस फोटो को पहले तो मैं इस तरीके से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इसे मैंने डिलीट कर दिया, यहाँ से फोटो डिलीट हो चुका है। अब देखिए इस फोटो को रिकवर करने के लिए करना है कि आपको कि आपके जो फोन की गैलरी होती है ना, इसमें आपको नीचे की साइड चौथे नंबर पर लाइब्रेरी का ऑप्शन होता है, लाइब्रेरी पे टैप करना है, आपका ये वाला पेज आएगा। इसमें ऊपर की साइड चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन होता है, बीन पे टैप करना है, आपका ये वाला पेज आएगा बीन का। बीन का पेज एक तरीके से डिलीट का पेज होता है, ठीक है। आप जितनी भी photo video आप डिलीट करते हैं सारी की सारी यहाँ पे इकट्ठी हो जाती है, ठीक है। अब देखिए जो फोटो मैंने डिलीट किया था यहाँ पर ये आ चुका है। अब इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है, इसको आपको उंगली से दबा के रखना है, या आपको नीचे की साइड एक ये ऑप्शन आएगा रिस्टोर का, रिस्टोर पे टैप करना है। आपका एक और पेज आएगा, इसमें अलाउ कर देना है, आपकी ये फोटो रिकवर हो जाएगी, आपकी फोन की गैलरी में वापस चली जाएगी, ठीक है। हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोटो अपनी जगह पे वापस आ चुका है, ये फोटो रिकवर हो चुकी है, ठीक है। इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन में अगर आपकी कोई भी फोटो या video डिलीट हो जाती है तो इस तरीके से आप उसे रिकवर कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है कि आप उसे कितने दिनों के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। लिमिट क्या होती है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए इसे समझने के लिए आपको बीन वाले पेज में दोबारा जाना पड़ेगा और यहाँ पे देखिए दो जगह पे लिखा हुआ है। दूसरी लाइन में लिखा हुआ है सिक्सटी डेज, यानी कि साठ दिनों के अंदर आप उसे जो है डिलीट वाली फोटो या video को रिकवर कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए तीसरी लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज, यानी कि तीस दिनों के अंदर भी आप जो है उसे डिलीट वाली फोटो या video को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन ये जो साठ दिन और ये जो तीस दिन है दोनों अलग अलग तरीके से काम करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए आपका ये वाला पेज है ना, फोटोज का ये वाला जो पेज है गैलरी का, इसमें देखिए राइट साइड के टॉप पर आपकी प्रोफाइल पिक्चर होती है, ठीक है। इसे आपको टैप करना है तो यहाँ पर ये पेज ओपन होता है। इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, ठीक है। तो ये यहाँ पर बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है, ठीक है। अगर आप ये नीचे की साइड ऑन का बटन है ना, टर्न ऑन बैकअप, अगर ये ऑन पे टैप करके अगर आप इस बैकअप सेटिंग को चालू कर देते हैं, चालू करने के बाद अगर आप किसी भी फोटो को डिलीट करेंगे ना तो वो फोटो आपकी जो है इस बीन वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। जिस डेट को डिलीट करेंगे उसके आने वाले साठ दिनों तक यहाँ पर पड़ी रहेगी आपकी फोटो। साठ दिनों में उसे आप रिकवर कर सकते हैं। साठ दिन में रिकवर नहीं किया तो साठ दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। ये साठ दिन ऐसे काम करते हैं बैकअप सेटिंग चालू करने के बाद, ठीक है। और अगर आप इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद अगर आप किसी भी फोटो को डिलीट करेंगे तो उस फोटो, वो जो फोटो है वो आपकी बीन वाले इस वाले पेज में तीस दिनों तक पड़ी रहेगी, ठीक है। तो तीस दिन में रिकवर कर सकते हैं, तीस दिन में रिकवर नहीं किया तो तीस दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये साठ दिन और ये तीस दिन इस तरीके से अलग अलग तरीके से काम करते हैं, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना इस तरीके से रिकवर कर सकते हैं, ठीक है ना, अपने फोन की सेटिंग के जरिए ही।